अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज हमारी है class number 8 photoshop beginner series की। और आज का टॉपिक क्या है? Content aware. Now content aware fill भी है, content aware move भी है और बहुत सारा content aware है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आप लोगों को, अ, कुछ एक छोटी सी चीज पहले बताना चाहूंगा कि रिमेंबर जब हम फिल वाली बात हमने बताई थी, मैं एक ये न्यू फाइल मैंने ली है और इसमें सिंपली मैं ये कर रहा हूं कि मैंने एक सिलेक्शन ली। तो जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि photoshop में अगर किसी भी सिलेक्शन में हमें फोरग्राउंड कलर फिल करना हो तो बड़ा सिंपल सा शॉर्टकट है ऑल्ट बैक स्पेस, और अगर बैकग्राउंड कलर फिल करना हो तो कंट्रोल बैक स्पेस, राइट। नाउ एक और छोटा सा शॉर्टकट बताना चाह रहा हूं, शिफ्ट बैक स्पेस। अच्छा, शिफ्ट बैक स्पेस में ये आपसे कुछ पूछता है, लाइक like आपको अगर फोरग्राउंड कलर फिल करना है तो वो आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने फोरग्राउंड कलर सेलेक्ट किया यहाँ से और ओके किया तो ये फोरग्राउंड में जो आपका कलर है वो यहाँ पर फिल कर देगा, राइट। अगर मैं शिफ्ट बैक स्पेस करता हूँ, सी यहाँ पर आपके पास और भी कुछ चीजें ऑप्शंस हैं, लाइक बैकग्राउंड कलर भी है, कलर भी है। मतलब आपसे अगर जैसे आप इस पे क्लिक करते हो तो वो आपसे पूछेगा कि कौन सा कलर फिल करना है, ठीक है। सो याद रखिएगा शिफ्ट बैक स्पेस आपको एक फिल का डायलॉग देता है जिसमें आप अपनी मर्जी से कलर फिल कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर आपके पास कुछ ऑप्शंस भी हैं कि मिसाल के तौर पर आपने ब्लेंड मोड उसका क्या करना है, या ओपेसिटी कितनी रखनी है, या इवन प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी करनी है, मतलब कि अगर किसी लेयर पर ऑलरेडी कुछ मौजूद है। सो मिसाल के तौर पर मैंने यहाँ ब्रश से ये कुछ बना दिया, सही है। अब मैं शिफ्ट बैक स्पेस कर रहा हूं और मैं इसमें कलर फिल करना चाह रहा हूं रेड। अगर मैं ऐसे ही ओके कर दूंगा तो ये पूरी लेयर पे फिल कर देगा बिकॉज हमने कोई सिलेक्शन नहीं बनाई हुई थी, राइट। लेकिन अगर मैं यहां से प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी करके ओके करूंगा तो ये सिर्फ उसी एरिया में फिल करेगा जहां ऑलरेडी कुछ बना हुआ था, ठीक है। नाउ जब ये आप शिफ्ट बैक स्पेस कर रहे थे तो यहां पर आपके पास एक और ऑप्शन आ रहा था जो content aware है। अब ये क्या चीज है, ये आज का हमारा टॉपिक है। सो आइए यहां पर हम देखते हैं, ये एक image मैंने रखा हुआ है और content aware fill का काम क्या है। अगर हम किसी भी चीज को रिमूव करना चाहें अपने image से तो हम बहुत इजीली content aware, अ, fill से रिमूव कर सकते हैं। नाउ एक चीज का ख्याल रखिएगा कि always take a copy of layer. So मैं इस लेयर की एक कॉपी ले रहा हूं, ठीक है, या कंट्रोल जे कर लें। यस, आप बड़ा सिंपल सा यही है कि कंट्रोल जे कर लें, या इवन आप लेयर को ड्रैग करके न्यू वाले बटन पे ड्रॉप करेंगे तब भी हो जाता है, ठीक है। मैं ये चाह रहा हूं कि ये जो स्की करता हुआ बंदा है और ये इसका साथ इसका पेट डॉग है, ये मैं यहां से हटाना चाह रहा हूं, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा काम कि मैं किसी भी तरह से यहां से बड़ी रफली लूजली एक सिलेक्शन ले लेता हूं ठीक है जी। और सिलेक्शन लेने के बाद मैं कर रहा हूँ shift back space shift back space करने के बाद मैं यहाँ से सेलेक्ट कर रहा हूँ Content Aware अब Content Aware में यहाँ पे कुछ आपको ऑप्शंस दे रहा है कलर अडॉप्टेशन ये रहने दीजिएगा, ठीक है, ताकि वो कलर्स को ब्लेंड करे। ये करेगा ये कि आपके इर्द गिर्द से कुछ उठा करके यहाँ पे फिल कर देगा एंड that's it बंदा गायब। सो uh, ये काफी uh, इतना अच्छा है कि हम कई मरतबा इससे बहुत ज़्यादा काम लेते हैं लेकिन कई मरतबा ये बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाता है। आ, कुछ सेटिंग्स नहीं हो पा रही होती हैं हमें इर्द गिर्द देखना पड़ता है। मैंने बड़ा सेलेक्टेड सा एक image रखा हुआ था इसलिए आपको ये दिख रहा है कि बड़ा आसानी से हो गया। आ, लेकिन कई सारी चीज़ों में ही थोड़ा सा जब हम एडवांस लेवल पे जाएंगे तो उसमें भी कुछ चीज़ें मैं डेफिनेटली बताऊंगा Content Aware Fill के बारे में। लेकिन अभी के लिए बहुत सिंपल सा है, कुछ भी नहीं करना आपने, सिंपली ये करना है कि सिलेक्शन लूजली बनानी है। एग्जैक्ट अगर सिलेक्शन आप बनाएंगे तो फिर मसला रहेगा। लाइक कई मरतबा मुझे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर अगर हम क्विक सिलेक्शन से इस बंदे को ही डायरेक्टली सेलेक्ट कर लें, इन चीज़ों को सेलेक्ट करके फिर हम करें, तो देखें एजेस इसके रह जाएंगे, बड़ा अजीब सा रिजल्ट आ रहा होता है। सो ये मत कीजिएगा, रफ सिलेक्शन ज़रूरी है इसके लिए। सो I hope आप लोगों को ये Content Aware Fill समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट uh, जो हमारा tool है that is Content Aware Move, और ये कहाँ होता है, जो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था spot healing brush, healing brush and patch tool, इसी के नीचे है यहाँ पे Content Aware Move tool. Content Aware Move tool का काम क्या है, ऑब्वियसली हम किसी ऑब्जेक्ट को कहीं एक जगह से दूसरी जगह मूव करना चाह रहे हो तो ये आपका Content Aware Move काम आता है, राइट। uh, इसमें सबसे पहले तो एक चीज का ख्याल रखिएगा कि always take a new layer. मैं यहाँ पर न्यू लेयर ले रहा हूँ और ये इसमें एक बात अच्छी सी बात है कि यहाँ पे सैंपल ऑल layers का ऑप्शन आपको दिया हुआ है। सैंपल ऑल layers से फायदा ये होगा कि इवन दो मैं यहाँ पर न्यू लेयर पर हूँ, ब्लैंक लेयर पर हूँ, लेकिन फिर भी मैं इसे सेलेक्ट करके मूव कर सकता हूँ लाइक this. मैंने सिंपली इसको सेलेक्ट किया और मूव किया। जैसे ही मैंने मूव किया, देखें आपके पास एक बाउंडिंग बॉक्स आ रहा है, ठीक है। इसको अगर आप चेक लगा दें, यहां से ओके कर लें, <clears throat> ये आपका एनालाइज करेगा और चीजों को उठा करके यहां मूव कर देगा। अब देखें एक सिंपल सी बात यह है कि हम इस वक्त हैं न्यू लेयर पर। इसने क्या किया न्यू लेयर पर कि जो ऑब्जेक्ट मैंने सेलेक्ट किया था उसको यहां मूव तो कर दिया, साथ ही साथ उस जगह पर फिल भी कर दिया। अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे इसने फिल भी किया हुआ है, लाइक Content Aware Fill भी किया है इसने और मूव भी किया है। So this is quite useful. अच्छा, इसमें यहाँ ऊपर कुछ एक्स्ट्रा चीजें दी हुई हैं, मैं डेफिनेटली अभी आपको बता रहा हूँ कि इसका करना क्या है।
एक और चीज है, जब मैंने मूव किया था तो याद रखिएगा मेरा मोड मूव पे था और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म ऑन ड्रॉप लगा हुआ था। अगर ये ट्रांसफॉर्म ऑन ड्रॉप हटा दूं तो जब ये आप मूव करेंगे तो ये आपसे कुछ भी नहीं पूछेगा ट्रांसफॉर्म वगैरह का, बस डायरेक्टली ये मूव करके आपको दे देगा। लेकिन ये जो ट्रांसफॉर्म ऑन ड्रॉप है ये आपको बहुत ज्यादा काम आ सकता है एक चीज में। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको यहाँ मूव नहीं करना चाह रहा हूं, मैं इसको दूर मूव करना चाह रहा हूं। अब ऑब्वियसली यार कोई चीज अगर दूर जाती है तो वो क्या हो रही होती है, छोटी हो रही होती है। सो याद रखिएगा कि मैं इसको, इसको कैंसिल कर रहा हूं, यहाँ से ट्रांस, ट्रांसफॉर्म ऑन ड्रॉप पे चेक लगा रहा हूं। ये ख्याल रखिएगा ये लगा हो ताकि जब मैं मूव करूं तो मेरे पास ट्रांसफॉर्म के कंट्रोल्स आ जाएं। और अब मैं इसको छोटा कर रहा हूं, ठीक है, और मैंने छोटा करके यहां मूव कर दिया, राइट। जैसे मैंने मूव किया इसको थोड़ा सा नीचे ला रहा हूं एंड आप यहाँ पे एंटर भी प्रेस कर सकते हो या यहाँ पे आप कमिट ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया वो थोड़ा सा उसको एनालाइज करेगा एंड ये मूव करके दे देगा। सो, इस वक्त करंटली ये हुआ है कि यहाँ नीचे उसने जो फिल किया, गौर से देखें ये पहाड़ का एरिया है यार, मतलब स्काई एंड माउंटेन उठा करके इसने यहाँ पे फिल कर दिया, बट दैट्स ओके, कोई मसला नहीं है, हम इसको इजीली Content Aware Fill से इसको करेक्ट कर सकते हैं। सो सी दिस, ये आपके पास बड़ा ब्रिलियंट ऑप्शन है। ये बंदा पहले यहाँ था और अब ये दूर है। सो मैं अंडू करके आपको दिखा रहा हूँ और आपको बहुत वाज़ेह तौर पे दिख रहा होगा कि ये कितना आसानी से हमने इसको दूर मूव कर लिया। एंड याद रहे कि मैंने इसके शेडोज भी साथ सेलेक्ट किए थे। ओके, सो ये यहाँ पर तो बहुत इजीली मूव हो गया, लेकिन यहाँ पीछे एक छोटा सा मसला छोड़ गया कि यहाँ पर पहाड़ भी आ रहा है और बादल भी आ रहे हैं, मतलब बड़ा अजीब सा इसने टुकड़ा उठा करके यहाँ पर लगाया है। बट दैट्स ओके, इसको हम सही कर सकते हैं। इसके लिए मैं एक छोटा सा काम ये कर रहा हूँ कि देखें, पहली बात तो ये कि ये है अलग लेयर पर, ठीक है, और कंटेंट जो है हमारा ज़्यादा वो नीचे वाली लेयर पर है। अगर मैं यहाँ नीचे कुछ काम करता हूँ तब भी ये दिखता रहेगा बिकॉज ये ऊपर वाली लेयर पर है, ठीक है। सो हमें एक और ऊपर लेयर चाहिए होगी जिस पर हम काम करेंगे। ना प्रॉब्लम यह है कि ऊपर वाली लेयर पर ऑलरेडी कोई कंटेंट है ही नहीं, तो अगर मैं इवन सेलेक्ट करके देखें, मैं अगर शिफ्ट बैक स्पेस करता हूँ और Content Aware Fill करता हूँ तो वो एरर दे देगा कि यहाँ पे कुछ है ही नहीं जिसको मैं उठा के फिल करूँ। सो अब सोल्यूशन क्या है कि मैं ऊपर एक कंपोजिट लेयर बनाऊं। कंपोजिट लेयर क्या होती है, इन दोनों को मर्ज करके एक कॉपी बना दूं। सी, मैं इन दोनों को मर्ज नहीं करना चाह रहा हूं, लेकिन एक मर्ज करके कॉपी निकालना चाह रहा हूं। सो, पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को दो लेयर्स मर्ज करने का तरीका बताया था, कंट्रोल ई। यहां पर अब मैं एक आपको शॉर्टकट बता रहा हूं, control alt shift E. Control alt shift E क्या करेगा, आपको मर्ज करके एक न्यू लेयर पे कॉपी दे देगा। सी, इवन आपके पास अगर कोई लेयर नहीं है, कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट ई जैसे ही आप प्रेस करोगे एक न्यू लेयर आपके पास जनरेट हो जाएगी, जो कि तमाम जो विजुअल्स दिख रहे हैं उसकी पूरी कंपोजिट लेयर होगी, राइट। सो अब मैं इस पर अगर सेलेक्ट करूं एंड शिफ्ट बैक स्पेस करूँ तो ये आपका कर देना चाहिए content aware fill. That's it. ये हो गया हमारा यहाँ पे एरिया साफ। सो, इस जगह पर मैं कुछ ये टेक्सचर यहाँ से ही उठा के लाना चाह रहा हूँ। सो, या तो आप क्लोन कर लो या फिर आप एक और काम ये कर सकते हो कि अपना content aware move tool में यहाँ से आप ले लो एक्सटेंड। एक्सटेंड क्या करेगा, आपकी कॉपी करके देगा। सो, मैं इसको यहाँ पर ला रहा हूँ और इसको थोड़ा सा यूँ थोड़ा सा रोटेट करना चाहें या कुछ भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं, बट बहरहाल अभी मैं इसको इतना ही रहने दे रहा हूँ, ठीक है। एंड जैसे मैं इसको कमिट करता हूँ, सो इसने काफ़ी अच्छा सा ब्लेंड करके दे दिया। आप चाहें तो कहीं और का भी टेक्सचर उठा के ले आएँ। लेट से मैं ये करता हूँ कि मैं थोड़ा सा ये कर रहा हूँ कि यहाँ से इस जगह का टेक्सचर पकड़ रहा हूँ और यहाँ पे लगा रहा हूँ एंड इस वक्त मैंने एक्सटेंड पर ही रखा हुआ है। इसको कमिट करें यहाँ से। देन सेकेंडली मैं कुछ टेक्सचर यहाँ से उठा रहा हूँ और इसको मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ एंड कमिट करें and we are done. So अब ये है कि आपका जो image था ओरिजिनली वो ये था और अब आपका image ये है। सो आई होप आप लोगों को ये content aware move समझ में आया होगा। इसमें ये दो तीन चीजें छोटी छोटी सी हैं, ये डेफिनेटली अब मैं बताना चाहूंगा। आप जब भी किसी चीज को मूव करते हैं या एक्सटेंड करते हैं, ठीक है। अच्छा, एक्सटेंड में एक और छोटी सी चीज मैं बताना चाहूंगा कि एक बड़ी फनी सी चीज आप ये भी कर सकते हो कि किसी चीज को बढ़ाना हो, एक्सटेंड करना हो। फॉर एग्जाम्पल मेरा मूड हो रहा है कि इस बंदे की टांगें और थोड़ी सी लंबी हो जाएं, तो ये मैं यूं कर सकता हूं, बट ज्यादा ओवर मत कर दीजिएगा, ये कॉपी जनरेट कर देगा, ठीक है। सो इसको बस इतना सा मैंने ऊंचा किया एंड जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया इसमें इसको ब्लेंड कर देना है। एंड सो ये पहले ऐसा था, अब ये ऐसा है, राइट। एनीवेज, uh, इस चीज़ में मैं <laughs> इतना वो नहीं uh, चाहूँगा कि आप करें, क्योंकि एक्सटेंड करने में कुछ सिंपल सी स्ट्रेट चीज़ें हो तो समझ में आती है, uh, बहुत ज़्यादा इसमें इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है। नाउ कुछ चीज़ें जो बहुत इंपॉर्टेंट सी, जैसे मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूँ कि यार ये ऊपर जो structure है ये बहुत काम का है। आ, कई बार जब हम चीज़ों को मूव करते हैं या कॉपी भी करते हैं, याद रखिएगा एक्सटेंड अगर आप रख के मूव करोगे तो ये कॉपी जनरेट करेगा। सीधे यहाँ से मैंने जैसे एंटर किया इसने कॉपी जनरेट कर दी, राइट। मैं अंडू कर रहा हूँ, मैं इसको रख रहा हूँ मूव के ऊपर और मैं इसको यहाँ से मूव कर रहा हूँ। सो अब जैसे ही मैंने मूव किया और जैसे ही कमिट किया, ये यहाँ पर ला करके इसको यहाँ से हटा देगा, यहाँ पे ब्लेंड कर देगा। गौर से देखें कुछ मसले आए हैं। आ, ये ख्याल रखें कि अभी मैंने इसकी सिलेक्शन हटाई नहीं है। अगर आपने सिलेक्शन हटा दी यानी कंट्रोल डी कर दिया तो ये परमानेंट चेंज हो जाएगा, लेकिन अभी आपके पास ऑप्शन है कि आप इसकी structure और कलर्स को एडजस्ट कर सकते हो। सीधे मैं इसको बिल्कुल वन कर रहा हूँ। नाउ structure क्या चीज है ये मैं आपको बताऊं कि एजेस जो हैं वो बहुत शार्पली लेकर आ रहा होगा और बहुत स्ट्रिक्ट वे में चीज़ों को कॉपी कर रहा होगा। लेकिन अगर मैं structure मैक्सिमम ले जाऊँ, यानी सेवन वैल्यू होती है मैक्सिमम की तो ये बड़ा लूजली लेकर आ रहा होता है सीधे लेकिन यह है कि वन में अगर आप गौर से देखें तो इसने इसका शेप ही चेंज कर दिया था जस्ट बिकॉज़ के ऊपर की लाइन से इसकी हाइट को उसने एडजस्ट किया था। बट देन यस ये थोड़ा सा आगे पीछे करके देख लीजिएगा, लेकिन बस मेक श्योर कि आप ये ना करें कि ये सिलेक्शन ना हटाइएगा, ठीक है? सिलेक्शन अगर हटा दी तो फिर ये आपके पास कंट्रोल खत्म हो जाएगा। दूसरी चीज जो आपके पास यहाँ पर है that is colour and colour अगर मैं वन कर दूं, ये आपके पास कलर्स को देख रहे हैं जरा एजेस की तरफ कलर्स को एडजस्ट कर रहा होता है। सो ये इस वक्त जीरो है और अगर मैं टेन कर दूं ये कुछ ज़्यादा ही कलर्स उठाने लग जाता है आसपास से एंड जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स एजेस पे आने लगते हैं। सो यस ये दोनों मिल करके बहुत स्ट्रांगली आपके इस कॉपी पे असर डाल रहे होते हैं। मैं यूजुअली फोर प्लस फोर यानी कि दोनों की वैल्यूज फोर अगर मैं करूं तो बहुत हद तक बेहतर रिजल्ट आ रहा होता है। सो आई बिलीव आप लोगों को ये content aware move भी समझ में आया होगा। खैर इसकी आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा एंड uh, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा और काफ़ी हेल्पफुल सा tool है। आई होप आप लोगों को ये क्लास भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.